नमस्कार दोस्तों, मैं पुर्सोतर प्रजापा स्वागत करता हूँ आपका KTSP चैनल में, आईए नज़र डालते हैं आज की कोछ खाथ का पर बबर गंगापरशिटी जिला मुख्याले में सरकारी तंत्र की लापरवाई का अनोखा मामला सामने आया है जहान लगवक्त, 13 साल पहले नगर पालीकन इस्टेशन के पास बजरिया में जिस भूमी पर दुकान दरों को पट्टे चारी किये थे अब रेलवे उस भूमी को सरकारी बता कर दुकान दरों को बेधकली करने की कारवाई कर रहा है जबकि दुकानधारोंने रेल्वे को उनके पास मौजूद पट्टे पेस कर दिये इसके बाद रेल्वे ने नगरपरशत को पक्षकार बना कर जबाब प्रस्तुत करने का नोटिश चारी कर दिया लेकिन पिछले तीन साल से नगर परिशत जबा भी प्रस्तुत नहीं कर रही है ऐसे में बिचारे दुकानदार मसधार में लटके हुए है इसे लेकर दो दर्जन दुकानदार तीन साल से मग नगर परिशत बेजिला प्रसासन की चकर काट रही है प्रेकरन में नगर परिश्ट को पक्षकार बनाय गया लेकिन नगर परिश्ट बिगत तीन साल से नयाले में कोई जवाब पेश नहीं कर पाई है ऐसे में उन दुकानदारों का त्यादोस जिन्होंने नगर परिश्ट को पैसे देख कर पट्टे लिए और अपनी रोजी रोटी चला रहे थे उन्हें भला कैसे इस पता चलता कि यह जमीन रेलवे की है सरकरी तंत्र की लापरवाई का नतीजा एक बार फिर आम जन्ता को भुकतना पड़ रहा है अब देखना यह होगा अई देखते हैं संबतत की रिपोर्ट क्या यार चान्दी चोग यार कंचा लेमन नहीं थी कंचा लेमन पीने के लिए चांदी चॉक जाने के क्या जरूरत है यह ले चैन्दी बंटा जीरा चेत्ठाकेदान नीबू और झहन्ना ते दार जीरा मसारा वही अपना पचपन वाला सुवार जयन्दी पंटा जीरा